एक दिन जब सोनू कॉलेज से घर आया तो देखा कि उसकी मम्मी के साथ एक खूबसूरत औरत बैठी थी। वह औरत बेहद सुंदर थी और पढ़ी लिखी भी लग रही थी। मम्मी ने सोनू को बताया कि वह पड़ोस वाले घर से आई है अपने पति के साथ रहने के लिए। बातों ही बातों में पता चला कि उनका नाम सीमा है और वह पढ़ाती भी हैं। तो सोनू की मम्मी ने बिना देर किए ही सोनू का ट्यूशन सीमा के यहाँ लगवा दिया। सोनू तो यह सुनते ही खुश हो गया। अगले ही दिन से सोनू का ट्यूशन शुरू हो गया तो वह पढ़ाई में कम सीमा भाभी को ज़्यादा देखता था। हैरत की बात तो यह थी कि सीमा भाभी इस बात से टोकती नहीं थी, वह तो बस उसे पढ़ाना चाहती थी, पर सोनू का मन पढ़ाई में नहीं लगता था। एक दिन जब सीमा भाभी सोनू को पढ़ा रही थी, तभी भाभी को अचानक से पता नहीं क्या हो गया और वो वहीं पर गिर पड़ी। सोनू ने सीमा को उठाया और अपनी गोद में बैठा लिया। जब सीमा भाभी को होश आया तो वह अपने आप को सोनू के गोद में पाकर चौंक गई और तुरंत उठकर बैठ गई और बोली, मैं अचानक बेहोश कैसे हो गई? तो सोनू बोला, पता नहीं मैडम, आपको अचानक क्या हो गया था। उसके बाद सीमा भाभी ने सोनू को अपने घर भेज दिया। अगले दिन जब सोनू सीमा भाभी के यहाँ पढ़ रहा था तो उसका ध्यान आज भी सीमा की तरफ ही था। सीमा यह देखकर शर्मा गई और बोली, क्या देख रहे हो? सोनू बोला, कुछ नहीं, ऐसे ही काफ़ी दिन बीत गए। एक दिन सोनू ने भाभी को आई लव यू बोल दिया तो भाभी हैरत में पड़ गई, क्योंकि वह तो पहले से ही शादीशुदा थी, पर उसका पति शहर से बाहर रहता था, इसलिए उसने सोनू का प्यार स्वीकार कर लिया। अब सोनू और सीमा भाभी पढ़ाई के बहाने उसी कमरे में प्यार करने लगे थे। एक दिन ऐसे ही दोनों प्यार कर रहे थे, तभी सोनू की माँ वहाँ पर सीमा से मिलने के लिए आई तो वह डायरेक्ट अंदर घुस गई, पर कमरे का नज़ारा देखकर वह बेहोश हो गई। उसने देखा कि सोनू अपनी टीचर से प्यार कर रहा था। दोस्तों, हमें हमेशा अपने बच्चों पर निगरानी रखनी चाहिए।